नमस्कार, जय साई राम। मैं Brij mohan suri आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे उंगलियों के मुद्रा से, अपनी फिंगर्स की मुद्रा से आप अपना भाग्य बदल सकते हैं। जी हाँ, ये बिल्कुल सत्य है, क्योंकि जब परमात्मा ने इंसान को बनाया तो अपनी समस्त शक्तियां परमात्मा ने इंसान में डाल दी। तो आइए हम जानते हैं कि कैसे हम अपनी उंगलियों की मुद्रा से अपना भाग्य बदल सकते हैं। यदि आप जिंदगी में बहुत सफल होना चाहते हैं, बहुत सारा धन कमाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जिंदगी में बहुत आगे बढ़ें, चाहे आप व्यापारी हैं, नौकरी करते हैं, सिंगर हैं, मॉडल हैं, एक्टर हैं, कुछ भी हैं, विद्यार्थी हैं, आप स्ट्रगल कर रहे हैं कि आप जिंदगी में बहुत आगे बढ़ जाएं, तो मैं आपको एक ऐसी मुद्रा बताने जा रहा हूं जिसे आप मात्र दिन में तीन बार दो दो तीन तीन मिनट भी कर लेंगे तो आपको बहुत अधिक लाभ होने वाला है। यानी उससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, आपका भाग्य उदय होगा, धन आना शुरू होगा, आप में कुछ करने की हिम्मत आ जाएगी। बस इतना ध्यान रखिए कि जब आपने इस आसन को करना है, यानी अपनी फिंगर्स को इस ढंग से रखना है जैसा मैं बताने वाला हूं, तो उस समय अपनी समस्याओं के बारे में सोचना है, आगे बढ़ने के बारे में सोचना है। जैसे सपोज कर लीजिए आप एक सिंगर हैं, तो उस समय आप मुद्रा करते करते सोचेंगे कि कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं। आप विद्यार्थी हैं तो अपनी विद्या के प्रति सोचिए, आप व्यापारी हैं तो अपने व्यापार के प्रति सोचिए, आप नौकरी करते हैं तो अपनी नौकरी के प्रति सोचिए। यदि आप पत्नी हैं, औरत हैं और पति से प्रेम चाहती हैं, प्यार चाहती हैं, पति की तरक्की चाहती हैं, तो इन सभी विषयों पर विचार कीजिए। आपका कॉन्फिडेंस लेवल उन्हीं विषयों पर बढ़ेगा और आपको एक अजीब सी शक्ति मिलेगी। आप अपने इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर, ये दोनों को ऐसे आपने ऐसे कर लेना है। ये दोनों फिंगर्स आप देख लीजिए, और जो ये दूसरी फिंगर्स हैं इनको आपने ऐसे कर लेना है। ये देखिए, इन फिंगर्स को ऐसे कीजिए और इस फिंगर को ऐसे कीजिए। आपने इस ढंग से ये करना है और ऐसे ही बैठे रहना है। इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर अपने अंगूठे के साथ उनको टच करके हल्का सा दबा देंगे। बाकी जो उंगलियां हैं उनको नीचे की तरफ कर दीजिए। ये देखिए, मैं करके बता रहा हूं आपको। इस मुद्रा में दोनों हाथों से करना है, एक हाथ से नहीं, दोनों हाथों से करना है। और इस मुद्रा में यदि आप पाँच मिनट तक बैठ सकते हैं तो बहुत अच्छा है।
दस मिनट भी बैठ सकते हैं, कम से कम तीन मिनट तो बैठना है और दिन में तीन बार कीजिए। इसके लाभ मैं आपको बता चुका हूँ कि आपके पास धन आने लगेगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा, आप बहुत आगे बढ़ने की सोचने लगेंगे। जो जो मुश्किलें आपको आ रही हैं, मान लीजिए कि आप कहते हैं कि आप स्टूडेंट हैं और आप अपनी कंपार्टमेंट जो आ रही हैं आपकी वो आप क्लियर नहीं कर पा रहे हैं, या आप व्यापारी हैं तो व्यापार में तरक्की करने के लिए जो प्रयत्न आप करते हैं वह पर्याप्त नहीं होते हैं, या आप एक गृहिणी हैं तो पति को खुश करने में जो प्रयत्न आप करती हैं वह पूरे नहीं होते हैं, तो आप ये प्रयोग कीजिए। इससे आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है और आप बहुत आगे बढ़ने वाले हैं। ध्यान इस बात पर देना है कि जब आपने इस मुद्रा में बैठना है तो पॉजिटिव सोचिए और सोचिए कैसे कैसे आप अपना ये कार्य कर सकते हैं। जिस कार्य के बारे में भी आप सोच रहे हैं, आप सोचेंगे कैसे हो सकता है ये। आपके पति खाने से खुश नहीं होते हैं तो उस समय सोचिए क्या बनाऊं कि वो खुश हो जाएं। आप व्यापार में नीचे जा रहे हो तो आप सोचिए कैसे तरक्की होगी। यानी उस समय में आपके मन में बहुत अच्छे विचार आ सकते हैं और क्योंकि पॉजिटिव वाइब्रेशन आपको मिलेगी, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, तो आप ज़िंदगी में बहुत तरक्की कर सकते हो। याद रखिए कि भगवान ने जब इंसान को बनाया तो अपनी समस्त शक्तियां उसने इंसान को दे दी। अब जो जितनी शक्तियों को जानता है उतना ही शक्तिवान माना जाता है। अमिताभ बच्चन की तरफ देखिए, उसने अपनी एक्टिंग को जाना तो आज वो एक महान एक्टर बन गए। अब हम कोहली की बात करें तो उसने क्रिकेट को जाना तो वो एक बहुत अच्छे क्रिकेटर बन गए। हमने अपनी शक्तियों को पहचानना है। जो जिन शक्तियों को पहचान लेता है वह उसका बहुत मशहूर व्यक्ति हो जाता है, उसका ज्ञाता हो जाता है। तो आप ये मुद्रा कीजिए और लाभ उठाइए। जय साई राम। यदि आप चाहते हैं समय समय पर आपको बहुत सारी जानकारियां मिलती रहें, वह चाहे ज्योतिष से संबंधित हो, हेल्थ टिप्स हो, घरेलू नुस्खे हों, या फिर गोचर राशिफल हो, या चंद्र राशिफल हो, ग्रह चाल के बारे में हो, समस्याओं के बारे में हो, या जो मैंने पुस्तकें लिखी हैं उनके बारे में हो, साईं बाबा शिरडी वालों के चार पुस्तकें मैंने लिखी हैं उनके बारे में हो, हिंदू मान्यताओं के विभिन्न आधार जो मेरी पुस्तक है उसके बारे में हो, लाल किताब, भैरव किताब, काली किताब, किसी के भी बारे में हो, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने से आपको मेरे वीडियो मिलते रहेंगे। और यदि आप मुझसे संपर्क करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तो कृपया कॉल मत कीजिए, व्हाट्सएप पर मैसेज भेजिए। मेरा नंबर फ्लैश कर रहा है, आपका मैसेज मिलने पर मैं जवाब दूंगा। 24 घंटे इंतज़ार कीजिए, जवाब मिल जाएगा। जय साई राम, नमस्कार, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए।